जय हिंद दोस्तों, इस नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं colpitt oscillator के बारे में, ठीक है। जो भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको जानना है, जिनको समझना है कि colpitt oscillator क्या होता है, कैसे वर्क करता है, सर्किट डायग्राम क्या होता है, सारी चीज़ें बहुत आसान शब्दों में बहुत आसान तरीके से आपको समझाई जाएंगी, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिए, कंप्लीट देखिए, तभी आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि colpitt oscillator क्या होता है, कैसे काम करता है, कैसे वर्क करता है, इसका सर्किट डायग्राम क्या होता है, कौन-कौन से कंपोनेंट इसमें यूज किए जाते हैं, सारे कंपोनेंट का काम क्या है, टैंक सर्किट क्या होता है, टैंक सर्किट का काम क्या होता है, अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस क्या होते हैं, ठीक है, साइनोसॉइडल सिग्नल्स क्या होते हैं, सारी चीज़ें बहुत बारीकी से आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं colpitt oscillator के बारे में। तो इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि oscillator क्या होता है, ठीक है। जो आपका oscillator है वो क्या होता है। oscillator क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है, जो काम क्या करता है, डीसी सिग्नल को एसी सिग्नल में चेंज करने का काम करता है, ठीक है। ये डीसी को एसी में चेंज करने का काम करता है। और दूसरे शब्द में हम कह सकते हैं, दूसरी भाषा में हम लोग कह सकते हैं कि डिजायर फ्रीक्वेंसी की सिग्नल को, साइनोसॉइडल सिग्नल को प्राप्त करने के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं, oscillator का यूज़ करते हैं, ठीक है। डिजायर फ्रीक्वेंसी की सिग्नल को प्राप्त करने के लिए अपने इच्छा के अनुसार मान लेते हैं कि दो मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी वाला सिग्नल चाहिए, एक मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी वाली सिग्नल चाहिए, तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, oscillator का यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर डिजायर फ्रीक्वेंसी की साइनोसॉइडल सिग्नल चाहिए तो हम लोग वहाँ पे oscillator का यूज़ करते हैं। या फिर कह सकते हैं, दूसरे वर्ड में कह सकते हैं कि oscillator जो होता है डीसी टू एसी कन्वर्टर होता है। बिना हम लोग बाहर से कोई सोर्स दिए इसको हम लोग को साइनोसॉइडल एसी सिग्नल प्राप्त होता है, ठीक है, oscillator से। चलिए, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि क्या होता है oscillator. इसके बाद हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं टैंक सर्किट क्या होता है, ठीक है। जब एक कैपेसिटर को उसी के सीरीज में इंडक्टर लगा देते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टैंक सर्किट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे दो आपका कैपेसिटर भी हो सकता है, यहाँ पे दो इंडक्टर भी हो सकता है, तो घबराने की बात नहीं है। अगर दो चीज़ें सीरीज में लगी, पैरेलल में लगी हुई हैं, ठीक है, एक आपका कैपेसिटर एक आपका इंडक्टर, दोनों पैरेलली अगर कनेक्टेड है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, टैंक सर्किट बोलते हैं, ठीक है। टैंक सर्किट को कई नाम से जानते हैं, जैसे आपका ट्यून्ड सर्किट हुआ, ठीक है, ट्यून्ड सर्किट के नाम से जानते हैं, रेजोनेंस सर्किट के नाम से जानते हैं, फिर एलसी सर्किट के नाम से जानते हैं। तो बहुत सारा नाम है टैंक सर्किट का। टैंक सर्किट का जो आउटपुट है, ठीक है, यहाँ से जो इसका आउटपुट है, यहाँ से हम लोग को क्या मिलता है, साइनोसॉइडल सिग्नल मिलता है, ठीक है। क्योंकि जो कैपेसिटर होता है वो एनर्जी को स्टोर करता है, किस रूप में एनर्जी को स्टोर करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के रूप में एनर्जी को स्टोर करता है। और जो इंडक्टर होता है वो किस रूप में एनर्जी को स्टोर करता है, मैग्नेटिक फील्ड के रूप में एनर्जी को स्टोर करता है। और इसका जो आउटपुट होता है वहाँ पे जो हम लोग को मिलता है वो अनडैम्ड ऑसिलेशंस मिलता है, ठीक है। इस तरह से इसका जो मैग्नीट्यूड है धीरे धीरे कम होता जाएगा, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं इसका काम आएगा जो colpitt oscillator हम लोग वर्किंग पढ़ेंगे इसका तब वहाँ पे, ठीक है। तो अच्छे से समझने के लिए आपको पहले टैंक सर्किट के बारे में जानना ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, एक बार आपका कैपेसिटर चार्ज होता है, फिर एनर्जी को रिलीज़ करता है, फिर आपका जो इंडक्टर है वो चार्ज होने लगता है, ठीक है। यही प्रोसेस होता है, एक बार कैपेसिटर चार्ज होता है, एक बार इंडक्टर चार्ज होता है, ठीक है। एक बार कैपेसिटर डिस्चार्ज होता है, एक बार इंडक्टर डिस्चार्ज होता है। तो यही प्रोसेस इसमें होता है टैंक सर्किट में, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं colpitt जो oscillator है उसका डायग्राम कौन सा है। ये आपका डायग्राम है, सिंपल डायग्राम, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कौन कौन सा कंपोनेंट इसमें यूज़ करते हैं। तो आपका यहाँ पे देखिए R F C radio frequency coil का या फिर रेडियो फ्रिक्वेंसी चोक का यूज़ करते हैं। R one R two R E biasing resistance है, बाइसिंग प्रोवाइड करता है। और यहाँ पे प्लस वी सी सी है जो एम्पलीफायर को plus five volt D C provide करता है बाइसिंग के लिए, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे एक आपका क्या है, ट्रांजिस्टर है। और यहाँ पे आपका क्या है, एक सी है, सी कैपेसिटर है जो बाईपास कैपेसिटर है, ठीक है। यहाँ पे सी इन और सी आउट है, ये दोनों आपके कपलिंग कैपेसिटर है, ठीक है। चलिए इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे जो ये वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये है आपका टैंक सर्किट, ठीक है। टैंक सर्किट का है या फिर ट्यून सर्किट का है या फिर रेजोनेंट सर्किट का है या फिर एलसी सर्किट का है, सारा चीज़ें सेम है। और यहाँ पे जो आपको टोटल दिखाई दे रही है ये वाला पूरा पार्ट, ठीक है, इधर का जो पूरा पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है आपका सी एम्पलीफायर। तो सी एम्पलीफायर के बारे में आपको सबसे पहले थोड़ा सा बता देते हैं कि 180 का फेज शिफ्ट देता है जो सी एम्पलीफायर होता है, और यहीं पे जो टैंक सर्किट होता है वो भी 180 का फेज शिफ्ट देता है, ठीक है। इस बात को आप लोग बहुत अच्छे से क्लियर कट में समझिए कि जो सी एम्पलीफायर एम्पलीफायर होता है, कॉमन एमीटर जो एम्पलीफायर होता है वो 180 का फेज शिफ्ट देता है, और जो टैंक सर्किट होता है वो भी 180 का फेज शिफ्ट देता है। चलिए अब हम लोग समझते हैं इसका वर्किंग कैसे वर्क करता है, ठीक है। हम लोग बाहर से इसको कोई सप्लाई नहीं देंगे। जो आपका ट्रांजिस्टर है इसको एक्टिव रीजन में रखने के लिए हम लोग वीसीसी देंगे, इसी वीसीसी को कन्वर्ट कर देगा जो आपका oscillator है इसको किस में कन्वर्ट कर देगा, तो साइनुसॉइडल में कन्वर्ट कर देगा, एसी सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। कैसे कर कन्वर्ट करेगा अभी हम लोग समझ लेते हैं। तो यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर दिखाई दे रहा है इसका ए टर्मिनल क्या है, बेस है, इधर आपका कलेक्टर है, नीचे आपका एमीटर है, ठीक है।
चलिए अब क्या होता है, सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि यहाँ से जब वीसीसी आता है तो रेडियो फ्रिक्वेंसी कॉइल के पास आता है या फिर रेडियो फ्रिक्वेंसी चोक के पास आता है। इसका काम क्या होता है, जो रेडियो फ्रिक्वेंसी चोक होता है उसका काम होता है एसी को ब्लॉक करना, ठीक है। एसी सिग्नल को ब्लॉक करना होता है और डीसी को पास करना होता है, ठीक है। डीसी को यहाँ से पास कर देता है डीसी सिग्नल को, लेकिन एसी के कुछ अगर कंपोनेंट है, कुछ घटक रह गए, कुछ रिपल्स रह गए तो इसको ब्लॉक कर देगा कम्प्लीटली, ठीक है। चलिए यहाँ से सिग्नल आता है आपका जो आपका ट्रांजिस्टर है उसके पास आता है, फिर इसको एम्पलीफाई करता है। एम्पलीफाई करके सारा प्रोसेस इधर होता है, जितना भी आपका एम्पलीफायर का पार्ट दिखाई दे रहा है यहाँ से सिग्नल टोटल एम्पलीफाई होगा, ठीक है। यहाँ से क्या होगा, टोटल एम्पलीफाई होगा, सिग्नल यहाँ से एम्पलीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा कि सिग्नल आपको यहाँ जाएगा, यहाँ पे आपको कपलिंग कैपेसिटर है, ठीक है। कपलिंग कैपेसिटर का मतलब होता है कि जो आपका टैंक सर्किट है और जो आपका एम्पलीफायर है, इन दोनों को आपस में क्या करने का काम करता है, जोड़ने का काम करता है, कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। चाहे आपको जो इनपुट वाला कपलिंग कैपेसिटर है, चाहे आउटपुट का कपलिंग कैपेसिटर है, दोनों का काम सेम ही है, कपल करना जो आपका टैंक सर्किट लगा हुआ है उसको, ठीक है। और यहाँ पे एक दिख रहा होगा आपको सी बाईपास कैपेसिटर है। बाईपास कैपेसिटर क्या करेगा, एसी को पास कर देगा, ठीक है, एसी को पास कर देगा, डीसी को ब्लॉक कर देगा। बाईपास कैपेसिटर है, एसी सिग्नल को पास करने के लिए है और डीसी सिग्नल को ब्लॉक करने के लिए है यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे सिग्नल जब एम्पलीफाई हो जाएगा तो आएगा कहाँ पे, टैंक सर्किट के पास। टैंक सर्किट में आएगा तो एक बार जो आपका इंडक्टर है वो चार्ज होगा और जो कैपेसिटर है वो डिस्चार्ज होगा। उसी तरह से फिर आपका एक बार जो कैपेसिटर है वो आपका चार्ज होगा और जो इंडक्टर है वो डिस्चार्ज होगा। इस तरह से चार्जिंग डिस्चार्जिंग चार्जिंग डिस्चार्जिंग होता रहेगा टैंक सर्किट में। और यहाँ पे जो हम लोग को सिग्नल मिलेगा वो आपका मिलेगा अनडैम्प्ड सिग्नल, ठीक है, अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे तो इसका एम्पलीट्यूड लगातार समय के साथ कम होता जाएगा, ठीक है। इसी सिग्नल को अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस बोलते हैं, अनडैम्प्ड सिग्नल बोलते हैं, ठीक है। तो इसके आउटपुट से हम लोग को इस तरह से सिग्नल मिलेगा। इसको फिर से हम लोग को भेज दिया जाए कहाँ पे, जो आपका ट्रांजिस्टर यूज हो रहा है उसके बेस टर्मिनल पे, ठीक है। बेस पे हम इसी सिग्नल को जो अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस है मिल रहे हैं उसको हम लोग भेज देंगे बेस के जो आपका ट्रांजिस्टर है उसके बेस टर्मिनल पे। फिर से इसको सिग्नल को एम्पलीफाई करेगा, फिर से आपका जो कपलिंग कैपेसिटर है इसके थ्रू फिर से टैंक सर्किट में आएगा, फिर से इसे सारा प्रोसेस करेगा। एक बार चार्ज होगा इंडक्टर, एक बार डिस्चार्ज होगा, फिर एक बार कैपेसिटर चार्ज होगा, डिस्चार्ज होगा। इस तरह से जो हम लोग को आउटपुट मिलेगा, जो टोटल आउटपुट मिलेगा, वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इस तरह से सिग्नल मिल रहा है, ठीक है। ये आपका प्योर साइनोसॉइडल सिग्नल है। इस तरह से आप देखेंगे प्योर साइनोसॉइडल सिग्नल है, इसी तरह से, इस तरह से हम लोगों को आउटपुट पे मिलेगा, ठीक है।
चलिए यहाँ पे सारी चीज़ें आपको कंफर्म हो गई होंगी कि किस तरह से colpitt oscillator काम करता है, कैसे वर्क करता है। सारे कंपोनेंट के बारे में आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि जो आर एफ सी है, रेडियो फ्रिक्वेंसी चोक है, उसका काम क्या होता है, कपलिंग कैपेसिटर है, इसका काम क्या होता है, जो आपका यहाँ पे दिख रहा है ट्रांजिस्टर जो दिख रहा है उसका काम क्या होता है, सिग्नल को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, जो वीक सिग्नल होता है इसको स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जो बाईपास कैपेसिटर है उसका काम क्या है, ठीक है, यहाँ पे जो टैंक सर्किट लगा हुआ है उसका काम क्या है, ठीक है। तो इसके लिए एक फार्मूला होता है, कैसे हम लोग डिजायर फ्रिक्वेंसी को प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए एक फार्मूला होता है। तो इसको हम लोग समझते हैं इस फार्मूले को, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए टैंक सर्किट में दो आपके सी वन और सी टू लगा हुआ है, ठीक है। टैंक सर्किट में आपका एक आपका सी वन लगा हुआ है, एक सी टू लगा हुआ है, एक इंडक्टर लगा हुआ है, एक एल लगा हुआ है, ठीक है। इसे हम लोग मेजर करते हैं डिजायर फ्रीक्वेंसी कैसे। अगर हम लोग को डिजायर फ्रीक्वेंसी चाहिए तो एफ नॉट इक्वल टू हो जाता है वन अपान टू पाई, इसका डेरिवेशन होता है, बहुत डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एल और सी, सी क्योंकि सी वन और सी टू है इसलिए सी इक्विवेलेंट हो जाता है, ठीक है, सी इक्विवेलेंट हो जाता है। एक फार्मूला तो ये हो गया। यहाँ पे जो सी इक्विवेलेंट है, ठीक है, जो सी इक्विवेलेंट है इक्वल टू है किसके, क्योंकि जो आपका सी लगा हुआ है, जो कैपेसिटर लगा हुआ है सी वन और सी टू दोनों सीरीज में लगा हुआ है, मतलब कैपेसिटर का जो सीरीज कॉम्बिनेशन होता है उसमें आपको देखने को मिलेगा जो सी होगा, ठीक है, इक्विवेलेंट जो होगा इक्वल टू होगा one upon C one plus one upon C two. इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो आपको एक, आपको क्या मिलेगा, C one plus C two, ठीक है, upon C one into C two, ठीक है। इसको जब ऊपर आएगा, जो, जो सी इक्विवेलेंट है ऊपर जाएगा तो आपको क्या मिलेगा, सी इक्विवेलेंट इक्वल टू मिल जाएगा C one into C two upon C one plus C two, ठीक है। ये फार्मूला आपका आ जाएगा सी इक्विवेलेंट की स्थान पे, ठीक है। तो सी इक्विवेलेंट के जगह पे हम लोग इस फार्मूले को पुट करेंगे, इस वैल्यू को पुट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो टोटल फ्रीक्वेंसी हो जाएगा, डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी, वो हो जाएगा वन अपान टू पाई हो जाएगा, रूट में हो जाएगा आपका C one into C two upon C one plus C two, bracket में आपका एल है ही इंडक्टर है, ठीक है। यही आपका colpitt oscillator के लिए मेन फार्मूला है जिसको आपको याद होना चाहिए। अगर डिजायर फ्रीक्वेंसी चाहिए तो इस फार्मूले से हम लोग सी वन की वैल्यू, सी टू की वैल्यू और इंडक्टर की वैल्यू पुट करेंगे और डिजायर फ्रीक्वेंसी हम लोग को जो भी फ्रीक्वेंसी चाहिए उसके अनुसार हम लोग oscillator बना सकते हैं, colpitt oscillator, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको बहुत अच्छे तरीके से सारी चीज़ें समझ में आई होंगी कि कैसे वर्क करता है colpitt oscillator, किस तरह से साइनोसॉइडल जो एसी सिग्नल होता है वो हम लोग को देता है, जो आउटपुट है उस पर, ठीक है। चलिए तो अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि उनका भी हेल्प हो सके, क्योंकि वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ एक होता है, आप, आप सभी लोगों की हेल्प करना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद।